आईड़ा पर इस स्वक्त बड़ी ख़वर सीता पुर जनपत के रामपुर कला इलाके से मिल रही है जहां रेडिको खेतान सरा फैक्टरी में टैंकर चालक की संदेग परिश्यतियों में मौत होना का मामला सामने आ रहा है क्या है पूरा मामला जदा जानकारी देने के लिए आईड़ा के रामपुर कला समवा था आजीज सिंग तो आजीज जी बताए क्या कुछ जानकारी मिल रही है आपको देखिए फरमान जी आपको बता दें यह जो मामला है रेडिको खेतान सरा फैक्टी कंदुनी का है जहां पर टैंकर ड्राइवर बजरंगी जो जौनपुर टैंकर लगेए उनके दौरा कि उन्होंने बताया है कि जिसमें जो टैंकर ड्राइवर था वो टैंकर पर चड़ा हुआ था वह उस पर जब टैंकर पर ठाथा तो अनियंतित होकर नीचे गर गया जिसकी ट्रामा संटर लखनव ले जाते वगत रास्ते में मुद्ध होने की जानकारी प्राफ्ट हो रही है वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि दूसरी तरफ जो जानकारी प्राफ्ट हो रही है सूत्रों के मुताबिक जो ट्राइंकर ड्राइवर ब जहां पर उसकी मौके पर ही मौत होने की सूचना प्राप्त हुई है अजी जी एक जानकारी चाहेंगे कि इस पूरे मामली में पुलिस का क्या कुछ कहिना है देखे जिब इस संब्ध में कंदुनी चो की प्रभारी ओपी सिंग से बात हुई है उन्होंने बताया है कि मौत की जानकारी प्राप्त हुई है अभी कोई सूचना या लिखित तहरीर नहीं दी गई है जैसे कोई तहरीर आती है विधित कारिवाही की जाएगी और एक और फर्मान जी आपको जानकारी दे दें जहांते कि सूचना सूत्रों के मताबिक प्राप्त हुई है जो मृतक बजरंगी था उसको एथनाल भरने का कोई अनुभाव नहीं था अब उसके बावजूद भी मतलब प्रेसर पाइक से एथनाल भरने को कहा गया जिसकी चपेट में आने से उसकी मृत्त हो गई है अब यह सवाल बनता है कि कोई किस करमचारी ने और इस पूरी की पूरी घटना तभी कंफर्म हो पाएगी जब सीसी टीबी फुटेज से लगाया जा सकता इस मृत्त का पूरा पता जी विल्कुल या थी आइडिया पर इस वक्त की बड़ी ख़बर जहां रामपुर कला के कंदोने इस्थित रेडिको खेतान सरा फैक्टरी में टैंकर चाली की संदिग्द परसितों में मौत हो गए फिलाल अभी संदिग्द मौत के कारणों का पता नहीं चल सका है इन तमाम रानकारियों के लिए आपका शुक्रिया आजियत